गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में सातवाहन युगीन संस्कृति का जो शासन व्यवस्था पार्ट है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे चैनल IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण कंटेंट मिल सके। और सातवाहन, सातवाहन शासकों के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है और जो मगध महाजनपद था उसमें जो भी जो भी वंश आए, जैसे मौर्य वंश आया, शुंग वंश आया, कण्व वंश आया, फिर सातवाहन वंश आया, ये सारे ही महत्वपूर्ण वंश थे। इन्होंने भारत में महत्वपूर्ण योजनाएँ बनाई थी। और देखिएगा, जो कण्व वंश का अंतिम शासक था सुशर्मा, उसकी हत्या करता है सिमुक और फिर सातवाहन वंश की स्थापना करता है। तो देखिएगा, आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें ताकि आपको परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध हो सके। तो देखिएगा, पढ़ते हैं हम सातवाहन युगीन संस्कृति का शासन व्यवस्था का एक पार्ट, ठीक है। तो सातवाहन युगीन संस्कृति, इसमें शासन व्यवस्था कैसी थी? सातवाहन राजाओं ने मौर्य नरेशों के आदर्श पर ही अपने शासन का संगठन किया, ठीक है। तो जो मौर्य नरेश हैं, बिंदुसार है, चंद्रगुप्त मौर्य है, अशोक मौर्य है, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है, वहाँ पर आप देखिएगा अच्छे से। तो जो सातवाहन राजा हैं ये मौर्य नरेशों के आदर्श पर ही अपने शासन व्यवस्था को संगठित इन लोगों ने किया था। शासन का स्वरूप राजतंत्रात्मक ही था। सम्राट प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी था। वह अपनी दैवीय उत्पत्ति में विश्वास करता था। नासिक लेख में गौतमीपुत्र शातकर्णी की तुलना कई देवताओं से की गई है। सातवाहन नरेश राजन, राजराज, महाराज तथा शकों के अनुकरण पर स्वामिन जैसी उपाधियां धारण करते थे। रानियां दैवी अथवा महादेवी की उपाधि धारण करती थी। यद्यपि राजाओं के नाम मात्र प्रधान हैं, तथापि ऐसा प्रतीत होता है कि उत्तराधिकार पुरुष वर्ग में ही सीमित था तथा वंशानुगत होता था। कभी-कभी राजा की मृत्यु के बाद यदि उसका पुत्र अवयस्क होता था तो उसके भाई को राजपद दे दिया जाता था। इस काल के दौरान नाग, नागनिका जो शातकर्णी प्रथम की रानी थी तथा गौतमी बलश्री गौतमी शातकर्णी की माता थी, ने प्रशासन में सक्रिय रूप से भाग लिया था। सम्राट की सहायता के लिए अमात्य नामक पदाधिकारियों का एक सामान्य वर्ग होता था। गौतमीपुत्र तथा उसके पुत्र पुलुमावी ने महासेनापति नामक एक उच्च पदाधिकारी की नियुक्ति की थी। संभवतः कुछ सेनापति साम्राज्य के ब्रह्मवर्ती प्रदेशों की देखरेख के लिए नियुक्त होते थे। कुछ केंद्रीय शासन के विभागों की देखरेख किया करते थे। स्थानीय शासन कैसा था?
स्थानीय शासन अधिकांशतः सामंतों द्वारा चलाया जाता था। कार्ले तथा कन्हरी के लेखों में महारठी तथा महाभोज का उल्लेख मिलता है। ये बड़े सामंत थे तथा उन्हें अपने अपने क्षेत्रों के निमित्त सिक्के उत्कीर्ण करवाने का अधिकार था। पश्चिमी घाट के ऊपरी भाग में महारठी तथा महाभोज उत्तरी कोंकण में सामंत थे। इनका पद आनुवंशिक होता था। इन सामंतों के अधिकार अमात्यों से अधिक होते थे तथा वे अपने अधिकार में भूमिदान कर सकते थे। फिर देखिएगा आहार। प्रशासन की सुविधा के लिए साम्राज्य को अनेक भागों में, विभागों में बांटा गया था, जिन्हें आहार कहा जाता था। प्रत्येक आहार के अंतर्गत एक निगम अर्थात केंद्रीय नगर तथा कई गांव होते थे। लेखों से गोवर्धन, सोपारा, मामल, सातवाहन आदि आहारों के विषय में सूचनाएं मिलती हैं। प्रत्येक आहार का शासन एक अमात्य के अधीन होता था। जो अमात्य राजधानी में रहकर सम्राट की सेवा करते थे उन्हें राजामात्य कहा जाता था। ग्राम का प्रशासन। आहार के नीचे ग्राम होते थे। प्रत्येक ग्राम का अध्यक्ष एक ग्रामिक होता था जो ग्राम शासन के लिए उत्तरदायी था। हाल की गाथा सप्तशती में ग्रामिक अर्थात ग्रामणी का उल्लेख मिलता है। उसके अधिकार में पाँच से दस तक ग्राम होते थे। कुछ लेखों में गहपति ना शब्द मिलता है। ये किसानों के परिवारों का प्रमुख होता था। अगला आता है नगरों का प्रशासन। तो नगरों का प्रशासन निगम सभा द्वारा चलाया जाता था। लेखों में भरुकच्छ अर्थात भड़ोच, सोपारा, कल्याण, पैठन, गोवर्धन, धनकटक आदि नगरों के नाम मिलते हैं। इनमें कुछ प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र थे। निगम सभा में स्थानीय जनता के प्रतिनिधि रहते थे। ग्रामों तथा निगमों को स्वशासन के लिए पर्याप्त स्वतंत्रता दी गई थी। अब देखिएगा सातवाहन काल के शासन व्यवस्था में कोई अन्य अधिकारी होते थे, वो देखिएगा। सातवाहन लेखों से प्रशासन के कुछ अन्य पदाधिकारियों के नाम भी मिलते हैं, जैसे भांडागारिक जो कोषाध्यक्ष था, रज्जुक राजस्व विभाग का प्रमुख था, पनियघरक नगरों में जलपूर्ति का प्रबंध करने वाला अधिकारी, कार्मांतिक भवनों के निर्माण की देखरेख करने वाला और सेनापति जो सेना को देखता था। सातवाहन शासक दयावान तथा प्रजावत्सल थे। इस प्रकार मौर्य शासकों की भांति सातवाहन शासकों का शासन दया और उदारता से परिपूर्ण था। एक इम्पोर्टेंट नोट है, सातवाहन राजाओं ने ब्राह्मणों तथा श्रमणों को भूमि दान में देने की प्रथा प्रारंभ की थी। ठीक है, सातवाहन राजा थे, उन्होंने ब्राह्मणों और श्रमणों को भूमि को दान में देने की प्रथा प्रारंभ करी थी। इस प्रकार की भूमि सभी प्रकार के करों से मुक्त होती थी। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने सातवाहन काल कालीन जो संस्कृति है उसका जो प्रशासन से संबंधित महत्वपूर्ण पाठ हमने पढ़ा है। इसमें से कई बार कई क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो इस वीडियो को आप ध्यान तक देखिएगा और बने रहें हमारे YouTube channel India old days से। धन्यवाद।